हेलो दोस्तों, तो हम अपनी जीके जीएस के जो NTPC के 2020-21 में पेपर हुए थे उनके जीके जीएस के सवाल कर रहे थे। तो हम लास्ट क्लास में 4 फरवरी तक कर चुके थे और उसके बाद अब 8 फरवरी 2021 से फर्स्ट शिफ्ट के सवाल कर रहे हैं। तो सबसे पहले सवाल है कि इसरो के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसरो के प्रथम अध्यक्ष जो फर्स्ट चेयरमैन थे वो विक्रम साराभाई थे। उसके बाद एफ टी टी पी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एफ टी टी का फुल फॉर्म होता है फाइबर टू द प्रेमाइसिस। उसके बाद है एकला चलो रे गाना किसने लिखा था? तो एकले एकला चलो रे गीत जो है वो रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा था। उसके बाद है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ब्रिटिश आर्मी द्वारा किसको सबसे पहले कब्जे में लिया गया था? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में ब्रिटिश आर्मी द्वारा मंगल पांडे को कब्जे में लिया गया था। उसके बाद है मेघदूत और अभिज्ञान शाकुंतलम किसकी रचना है? तो मेघदूत और अभिज्ञान शाकुंतलम कालिदास की रचना है। उसके बाद है माइकल फ्रांसीसी ओ डायर को किसने गोली मारी थी? तो माइकल फ्रांसीसी ओ डायर को उधम सिंह ने गोली मारी थी। उसके बाद भूटिया जनजाति का संबंध किस राज्य से है? तो भूटिया जनजाति उत्तराखंड राज्य में पाई जाती है। उसके बाद आम का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो आम का वैज्ञानिक नाम होता है मैग्नीफेरा इंडिका। उसके बाद 100 दिनों का रोजगार किस स्कीम के तहत दिया जाता है? तो 100 दिनों का रोजगार जो है वो मनरेगा स्कीम के तहत दिया जाता है। उसके बाद नियाग्रा जलप्रपात किन दो देशों की सीमाओं पर स्थित हो? तो नियाग्रा जलप्रपात यूएसए और कनाडा देश की सीमा पर स्थित है। केंद्र और राज्य के बीच विधायी शक्तियों का विवरण किस अनुसूची में दिया है? तो केंद्र और राज्य की विधा बीच विधायी शक्तियों का विवरण 7वीं अनुसूची में वर्णित है। उसके बाद संसद का उच्च सदन को क्या कहते हैं? तो संसद के उच्च सदन को राज्यसभा कहते हैं और निम्न सदन को लोकसभा कहते हैं। योजना आयोग के जगह पर कौन सा आयोग लाया गया? तो योजना आयोग के जगह पर नीति आयोग लाया गया 2015 में। उसके बाद इग्नाइटेड माइंड्स पुस्तक किसकी है? तो इग्नाइटेड माइंड्स पुस्तक जो है वो ए पी जे अब्दुल कलाम की पुस्तक है। अब हम 8 फरवरी सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं NTPC के। सबसे पहला, शारदा एक्ट किससे संबंधित? तो शारदा एक्ट बाल विवाह से संबंधित है। कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो कोशिका यानी सेल के अध्ययन को साइटोलॉजी कहते हैं। उसके बाद हर्षवर्धन के दरबार में कौन से कवि रहते थे? तो हर्षवर्धन के दरबार में बाणभट्ट कवि रहते थे। बल का ऐसा यूनिट क्या होता है? तो बल का ऐसा यूनिट होता है न्यूटन। उसके बाद है द्विनाम पद्धति के जनक कौन थे? द्विनाम पद्धति के जनक कैरोलस लीनियस थे। इन्हें फादर ऑफ मॉडर्न टैक्सोनॉमी भी कहा जाता है। इसके बाद विश्व में अभ्रक उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? तो विश्व में अभ्रक उत्पादन में अग्रणी देश चीन है। इसके बाद रेड पांडा विंटर उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो रेड पांडा विंटर उत्सव सिक्किम राज्य में मनाया जाता है। इसके बाद बी एच ई एल का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बी एच ई एल का फुल फॉर्म होता है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड।
उसके बाद न्यायिक समीक्षा की शक्ति को किस अनुच्छेद में वर्णित किया गया है? तो न्यायिक समीक्षा की शक्ति को अनुच्छेद 32 ये सुप्रीम कोर्ट के लिए और अनुच्छेद 226 ये हाई कोर्ट में वर्णित किया गया है। किस वंश ने दक्षिण पूर्व एशिया में शिपिंग उद्यम स्थापित किया था? तो चोल वंश ने दक्षिण पूर्व एशिया में शिपिंग उद्यम को स्थापित किया था। यूएनओ के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो यूएनओ के प्रथम अध्यक्ष त्रिगवेली थे। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस यानी कि नेशनल हैंडलूम डे कब मनाया जाता है? तो नेशनल हैंडलूम डे सात अगस्त को मनाया जाता है। इसके बाद एस एम पी एस का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एस एम पी एस का फुल फॉर्म होता है switched mode power supply. E is equal to M C square किसने दिया था? E is equal to M C square का फॉर्मूला अल्बर्ट आइंस्टाइन ने दिया था। भारत की पहली स्वदेश निर्मित नाभिकीय हथियार सुसज्जित पनडुब्बी कौन सी थी? तो भारत की पहली स्वदेश निर्मित नाभिकीय हथियार सुसज्जित पनडुब्बी यानी सबमरीन I N S Arihant थी। संयुक्त राष्ट्र के कितने प्रमुख अंग हैं? तो संयुक्त राष्ट्र के छह प्रमुख अंग हैं। उसके बाद है इसरो द्वारा निर्मित त्रिविमीय चित्रों से युक्त एक जियो पोर्टल लॉन्च किया, उसका नाम क्या है? तो इसरो द्वारा निर्मित त्रिविमीय चित्रों से युक्त एक जियो पोर्टल लॉन्च किया है, उसका नाम है भुवन। पहला मानव निर्मित संशो संश्लेषित रेशा कौन सा था? तो पहला मानव निर्मित संश्लेषित रेशा नायलॉन था। अब हम 9 फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। सबसे पहला, डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? तो डीआरडीओ की स्थापना 1958 में हुई थी। अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? तो अरब सागर की रानी कोच्चि को कहते हैं। शरीर में विली कहाँ पाई जाती हैं? तो शरीर में विली जो है वो छोटी आंत में पाई जाती हैं और ये जो भी हम खाना खाते हैं उसके पोषक तत्व को एब्जॉर्ब करने में हेल्प करती हैं। यूएनओ में कुल कितने स्थायी और कितने अस्थायी सदस्य होते हैं? तो यूएनओ में कुल पाँच स्थायी सदस्य और दस अस्थायी सदस्य होते हैं। ओएनजीसी का मुख्यालय कहाँ है? तो ओएनजीसी का मुख्यालय देहरादून में है और ओएनजीसी का फुल फॉर्म होता है oil and natural gas corporation. इसके बाद है पीडीएफ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो पीडीएफ का फुल फॉर्म होता है पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फॉर्मेट। इसके बाद मानव विकास की अवधारणा किसने विकसित की थी? तो मानव विकास की अवधारणा महबूब उल हक ने विकसित की थी। नदी के तट पर निर्मित माजुली द्वीप निर्माण किस नदी द्वारा बनाया जाता है? तो नदी के तट पर निर्मित माजुली द्वीप का निर्माण ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा होता है। मुंबई के निकट एलिफेंटा की गुफाओं में स्थित मंदिर किस भगवान को समर्पित है? तो मुंबई के स्थित एलिफेंटा की गुफाओं में निर्मित मंदिर भगवान शिव को समर्पित है।
संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक से संबंधित किस अनुच्छेद में दिया गया है? तो संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक अनुच्छेद 108 में दी गई है। प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर इनियक को किस यूनिवर्सिटी ने निर्मित किया था? तो प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर इनियक को पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटी ने निर्मित किया था। भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो भगवान महावीर वन्यजीव अभ्यारण्य गोवा राज्य में स्थित है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले महासचिव कौन थे? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले महासचिव ए ओ ह्यूम थे। विक्रमशिला विश्वविद्यालय को किसने स्थापित किया था? तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय को धर्मपाल ने स्थापित किया था। अब हम NTPC के दो जनवरी के, दो फरवरी के सेकंड शिफ्ट के सवाल देख रहे हैं। सबसे पहला एटीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एटीएम का फुल फॉर्म होता है ऑटोमेटेड टेलर मशीन। इसके बाद कल्पना चावला की मृत्यु किस यान, किस यान में 2003 में हुई थी? तो कल्पना चावला की मृत्यु कोलंबिया अंतरिक्ष यान में 2003 में हुई थी। डब्ल्यूटीओ की स्थापना कब हुई थी? तो डब्ल्यूटीओ की स्थापना 1 जनवरी 1995 को हुई थी। मधुबनी कला किस राज्य से संबंधित है? मधुबनी कला बिहार राज्य से संबंधित है। असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था? असहयोग यानी नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट 1920 में स्टार्ट हुआ था। ईवीएम का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ईवीएम का फुल फॉर्म होता है इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। रानी लक्ष्मीबाई किस युद्ध में शहीद हुई थी? तो रानी लक्ष्मीबाई अठारह के युद्ध में शहीद हुई थी। ब्रह्म समाज की उत्पत्ति कहाँ हुई थी? ब्रह्म समाज की उत्पत्ति बंगाल में हुई थी और इसे राजा राममोहन रॉय ने स्थापित किया था। पवन चक्की वायु ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा और फिर किस ऊर्जा को किसमें बदलती है? तो पवन चक्की वायु ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में और फिर यांत्रिक यानी मैकेनिकल ऊर्जा को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट करती है, विद्युत ऊर्जा में। एकीकृत जनजातीय विकास परियोजना आईटीडीपी किस पंचवर्षीय योजना में अस्तित्व में आई थी? तो एकीकृत जनजातीय विकास परियोजना पांचवी पंचवर्षीय योजना में अस्तित्व में आई थी। फास्फोरस की परमाणुकता क्या होती है? तो फास्फोरस की परमाणुकता चार होती है। गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण किसके स्वागत में कराया गया था? तो गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण किंग जॉर्ज पंचम के स्वागत में कराया गया था। पौधों के विभिन्न भागों में जल को कौन सा उत्तक परिवहन करता है? तो पौधों के विभिन्न भागों में जल को जाइलम टिश्यू यानी जाइलम उत्तक परिवहन करता है।
एजेंडा 21 में एजेंडा 21 किसमें अनुशंसित प्रक्रियाओं का एक समूह है? तो एजेंडा 21 रियो शिखर सम्मेलन नाइन उन्नीस सौ बानवे में अनुशंसित प्रक्रियाओं का एक समूह है। सब्जी, फूल और फल बागवानी किस स्टडी के अंदर आते हैं? तो सब्जी, फूल और फल बागवानी हॉर्टिकल्चर स्टडी के अंदर आते हैं। अब हम NTPC 11 फरवरी फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देख रहे हैं। तो यूएनओ के ध्वज में जैतून की शाखाएँ होती हैं, जैतून शांति का प्रतीक होता है। अच्छा, यूएनओ के ध्वज में जैतून की शाखाएँ होती हैं, ये किस चीज़ का प्रतीक होता है? तो यूएनओ के ध्वज में जैतून की शाखाएँ जैतून शांति का प्रतीक होता है। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की एक जनजाति कौन सी है? तो जारवा अंडमान और निकोबार की एक द्वीप समूह की जनजाति है। भारत की पहली इंजन रहित रेलगाड़ी का नाम क्या था? तो भारत की पहली इंजन रहित रेलगाड़ी का नाम वंदे भारत एक्सप्रेस है। इसका पहले नाम ट्रेन 18 था, अब इसका नाम वंदे भारत एक्सप्रेस रखा गया है। कालबेलिया नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो कालबेलिया नृत्य राजस्थान राज्य से संबंधित है। भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? तो भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप है, जो कि अंडमान एंड निकोबार में पाया जाता है। भारत में पहली पशुधन गणना किस वर्ष हुई थी? तो भारत में पहली पशुधन गणना वर्ष 1919 से 1920 में हुई थी। राज्यसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राज्यसभा के प्रथम अध्यक्ष डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। ओरंग टाइगर रिजर्व किस राज्य में स्थित है? तो ओरंग टाइगर रिजर्व असम राज्य में स्थित है। उसके बाद भारतीय संविधान का अनुच्छेद छिहत्तर किससे संबंधित है? तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद छिहत्तर अटॉर्नी जनरल की नियुक्ति से संबंधित है। वर्नाक्युलर प्रेस अधिनियम को किस वाइसरॉय ने पारित किया था? तो वर्नाक्युलर प्रेस एक्ट अधिनियम को वाइसरॉय लॉर्ड लिटन ने पारित किया था 1878 में। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण संरक्षण अभिकरण की स्थापना कब हुई थी? तो संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण संरक्षण अभिकरण की स्थापना दिसंबर 1970 को हुई थी। भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय का नाम क्या था? तो भारत का पहला रेलवे विश्वविद्यालय का नाम राष्ट्रीय रेल एवं परिवहन संस्थान था। हिमालय की बाहरी भाग को क्या कहते हैं? तो हिमालय के बाहरी भाग को शिवालिक रेंज कहते हैं। वीआर का फुल फॉर्म क्या होता है? तो वीआर का फुल फॉर्म वर्चुअल रियलिटी होता है। अंग्रेज़ों के द्वारा सहायक संधि लागू होने के समय गवर्नर जनरल कौन था? तो अंग्रेज़ों के द्वारा सहायक संधि लागू होने पर गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली था।
अब हम NTPC के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं ग्यारह फरवरी के। इसमें सबसे पहला है, साइमन कमीशन भारत कब आया था? तो साइमन कमीशन तीन फरवरी 1928 को भारत आया था। अंग्रेज़ों ने भारत में राजनीतिक सत्ता कब हासिल की थी? तो अंग्रेज़ों ने भारत में राजनीतिक सत्ता सत्रह में हासिल की थी। वर्ष 1946 में संविधान सभा के उपाध्यक्ष कौन थे? तो वर्ष 1946 में संविधान सभा के उपाध्यक्ष हरेंद्र कुमार मुखर्जी थे। कोणार्क का सूर्य मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो कोणार्क का सूर्य मंदिर उड़ीसा राज्य में स्थित है। भारत में ब्रिटिश भारत में प्रथम प्रांतीय चुनाव कब हुए थे? तो ब्रिटिश भारत में प्रथम प्रांतीय चुनाव उन्नीस सौ सैंतीस में हुए थे। प्रोटीन का पाचन कौन सा एंजाइम द्वारा होता है? तो प्रोटीन का पाचन पेप्सिन एंजाइम द्वारा किया जाता है। भारतीय संविधान के अनुसार केंद्र सरकार वित्तीय वार्षिक विवरण रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए कौन सा अनुच्छेद बाध्य है? तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए बाध्य है। बिग बैंग थ्योरी किससे संबंधित है? बिग बैंग थ्योरी ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है। कोबोल भाषा का प्रयोग किसमें होता है? तो कोबोल भाषा का प्रयोग बिजनेस में होता है और कोबोल का फुल फॉर्म होता है common common business oriented language. Karla गुफा किस राज्य में पाई जाती है? तो कार्ला गुफा महाराष्ट्र राज्य में पाई जाती है। रत्नावली की रचना किसने की थी? रत्नावली की रचना हर्षवर्धन ने की थी। अपसौर की घटना कब होती है? अपसौर की घटना चार जुलाई को होती है। संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद you UNHRC की स्थापना कब हुई थी? तो संयुक्त राष्ट्र मानव अधिकार परिषद की स्थापना 14 दिसंबर 1950 को हुई थी। मूल संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे? मूल संविधान में सात मौलिक अधिकार थे। गोवर्धन योजना कब शुरू करी गई? गोवर्धन योजना 2018 में शुरू की गई। भारत का समय मानक समय से कितना आगे है? तो भारत का जो समय मानक है वो साढ़े पाँच घंटे आगे है। आइए अब हम NTPC पंद्रह फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल कर रहे हैं। तो भीम का फुल फॉर्म क्या होता है? तो भीम का full form Bharat interface for money होता है। भारत के ऐसे कौन से प्रधानमंत्री हैं जिनका जन्म स्वतंत्रता मिलने के बाद हुआ है? तो नरेंद्र मोदी भारत के ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिनका जन्म भारत को स्वतंत्रता मिलने के बाद हुआ है। पहला पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? तो पहला पर्यावरण दिवस पाँच जून उन्नीस सौ चौहत्तर को मनाया गया था।
एमबी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एमबी का फुल फॉर्म मेगाबाइट होता है। कोविड नाइन्टीन के कारण भारत के किस राज्य में पहला मृत्यु हुआ था? तो कोविड नाइन्टीन के कारण भारत के कर्नाटक राज्य में पहली मृत्यु हुई थी। कोल्हाटी भाषा किस राज्य में बोली जाती है? तो कोल्हाटी भाषा महाराष्ट्र राज्य में बोली जाती है। श्वसन को कौन कंट्रोल करता है? तो श्वसन को ब्रेन का एक हिस्सा है मेडुला ऑब्लोंगेटा, ये कंट्रोल करता है। दादा भाई नौरोजी ने हाउस ऑफ कॉमन्स के कब सदस्य बने थे? दादा भाई नौरोजी 1892-95 में हाउस ऑफ कॉमन्स के सदस्य बने थे। जर्मनी और इटली के पुरातत्वविदों ने मोहनजोदड़ो में सतह अन्वेषण कब शुरू किया था? तो 1980 में जर्मन और इटली के पुरातत्वविदों ने मोहनजोदड़ो में सतह अन्वेषण शुरू किया था। अठारह सौ सत्तावन की का विद्रोह ना तो प्रथम था और ना ही राष्ट्रीय और ना ही स्वतंत्रता संग्राम, यह कथन किसने कहा था? तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह ना तो प्रथम था और ना ही राष्ट्रीय और ना ही स्वतंत्रता संग्राम, यह कथन आर सी मजुमदार ने कहा था। भारत का पहला शिक्षा को समर्पित उपग्रह कौन सा है? तो एजुसेट, जिसे हम जी सैट थ्री भी कहते हैं, ये भारत का पहला शिक्षा को समर्पित उपग्रह है। सर्वोच्च न्यायालय में नियुक्त होने वाली प्रथम महिला न्यायाधीश कौन थी? तो सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट में नियुक्त होने वाली प्रथम महिला न्यायाधीश एम फातिमा बीबी थी। एक सौ चौबीसवां संविधान संशोधन कमजोर वर्ग के लोगों को कितने प्रतिशत आरक्षण देने से संबंधित है? तो एक सौ चौबीसवां संविधान संशोधन कमजोर वर्ग के लोगों को दस प्रतिशत आरक्षण देने से संबंधित है। आइए अब हम NTPC के पंद्रह फरवरी के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। <clears throat> तो इसमें सबसे पहला है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो खेलो इंडिया यूथ गेम्स की शुरुआत नई दिल्ली से हुई थी। इसके बाद संवेग परिवर्तन की दर बल के अनुपाती होता है, यह न्यूटन के किस नियम से संबंधित है? तो संवेग परिवर्तन की दर बल के अनुपाती होता है, यह न्यूटन के दूसरे नियम से संबंधित है। गांधी शांति पुरस्कार की शुरुआत कब की गई थी? तो गांधी शांति पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। किस सिटी को वेनिस ऑफ द ईस्ट कहा जाता है? तो इंडिया में उदयपुर सिटी को वेनिस ऑफ द ईस्ट कहा जाता है। स्टार्टअप इंडिया योजना की शुरुआत कब की गई थी? तो स्टार्टअप इंडिया योजना की शुरुआत 16 जनवरी 2016 को की गई थी और 16 जनवरी को हम स्टार्टअप दिवस भी मनाते हैं। यूएनईपी यानी यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का मुख्यालय कहाँ है? तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का मुख्यालय नायरोबी, केन्या में स्थित है। भारत का मानव युक्त प्रथम अंतरिक्ष यान क्या है? तो भारत का मानव युक्त प्रथम अंतरिक्ष यान गगनयान है।
अल बरूनी ने अपनी पुस्तक किताब उल हिंद किस भाषा में लिखी थी? तो अल बरूनी ने अपनी पुस्तक किताब उल हिंद अरबी भाषा में लिखी थी। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक पर राष्ट्रपति ने कब हस्ताक्षर किए थे? तो जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक पर राष्ट्रपति ने 9 अगस्त 2019 को हस्ताक्षर किए थे। भारत और बांग्लादेश से संबंधित भूमि बंटवारा को लेकर किस वर्ष दो सौवां संविधान संशोधन हुआ था? तो भारत और बांग्लादेश से संबंधित भूमि बंटवारा को लेकर 2015 में सौवां संविधान संशोधन हुआ था। प्रोसेसर की स्पीड किसमें मापी जाती है? तो प्रो, प्रोसेसर की स्पीड मेगाहर्ट्ज़ या गीगाहर्ट्ज़ में मापी जाती है। साबरमती नदी किस सागर में जाकर गिरती है? तो साबरमती नदी अरब सागर में जाकर गिरती है। भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण का मुख्यालय कहाँ है? तो भारत, भारतीय वनस्पति सर्वेक्षण का मुख्यालय कोलकाता में स्थित है। आइए हम 16 फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देखते हैं। तो ये देखिए रिपीट क्वेश्चन है कि एस्की का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एस्की का फुल फॉर्म होता है American standard code for information interchange. किसी फाइल को रीनेम करने के लिए कौन सी शॉर्टकट की का यूज़ किया जाता है? तो किसी भी फाइल को रीनेम करने के लिए F2 shortcut की का यूज़ किया जाता है। सूर्य और पृथ्वी एक दूसरे से सबसे दूर कब होते हैं? तो सूर्य और पृथ्वी एक दूसरे से सबसे दूर अपसौर में होते हैं, और जब बोले कि सबसे पास कब होते हैं तो उपसौर में सबसे पास होते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वराज की घोषणा कब की गई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वराज की घोषणा 26 जनवरी 1930 को की गई थी। कांग्रेस पार्टी छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस पार्टी का गठन किया था? तो कांग्रेस पार्टी छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक नामक पार्टी का गठन किया था। N A H C O three का रासायनिक नाम क्या होता है? तो N A H C O three का रासायनिक नाम सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, जिसे हम बेकिंग सोडा भी कहते हैं। फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला पायलट कौन थी? तो फाइटर प्लेन उड़ाने वाली पहली महिला पायलट शिवांगी सिंह है। ग्लिसरॉल का I U P A C name क्या है? तो ग्लिसरॉल का I U P A C name है propane one two three triol. Jog जलप्रपात किस राज्य में स्थित है? तो जोग जलप्रपात कर्नाटक राज्य में स्थित है। मंगल ग्रह पर जाने वाला प्रथम एशियाई देश कौन सा है? तो मंगल ग्रह पर जाने वाला प्रथम एशियाई देश भारत है। भारत यूएनओ में कब शामिल हुआ था? तो भारत यूएनओ में 1945 में शामिल हुआ था।
माथुरी नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो माथुरी नृत्य को तेलंगाना राज्य से संबंधित है। मानव शरीर में लवण का परिवहन किसके द्वारा किया जाता है? तो मानव शरीर में लवण का परिवहन प्लाज्मा द्वारा किया जाता है। संविधान का कौन सा संशोधन दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र बनाए जाने से संबंधित है? संविधान का उनसठवां संविधान, उनहत्तरवां संविधान संशोधन दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी बन, क्षेत्र बनाए जाने से संबंधित है। आइए अब हम सोलह जन, सोलह फरवरी के सेकंड शिफ्ट के सवाल देख लेते हैं। तो कैलाश पर्वत किस देश में स्थित है? तो कैलाश पर्वत तिब्बत देश में स्थित है। किस संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से हटाया गया था? तो चवालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों से हटाकर हटा दिया था। जैव ईंधन पर राष्ट्रीय नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो जैव ईंधन पर राष्ट्रीय नीति को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य राजस्थान है। एस जी एस टी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एस जी एस टी का full form state goods and service tax होता है। <clears throat> पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर को पहली बार मुख्यमंत्री, किस मुख्यमंत्री ने स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया था? तो पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ चौहत्तर को पहली बार एम करुणानिधि ने स्वतंत्रता दिवस पर राष्ट्रीय ध्वज फहराया था। <clears throat> Bharat का सबसे बड़ा वाणिज्यिक बैंक कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा वाणिज्यिक bank State Bank of India है। India at the rate Gmail dot com में यूज़र नेम क्या है? तो India at the rate Gmail dot com में यूज़र नेम इंडिया है। बॉक्साइट किसका अयस्क होता है? तो बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क होता है। वीवीपीएटी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो वीवीपीएटी का full form voter verifiable paper audit trail होता है। कांग्रेस के पहले यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे? तो कांग्रेस के पहले यूरोपीय अध्यक्ष जॉर्ज यूल थे। भारत में राष्ट्रीय आय की गणना सर्वप्रथम किसने की थी? तो भारत में राष्ट्रीय आय की गणना सर्वप्रथम दादा भाई नौरोजी ने की थी। भारत का प्रथम परमाणु संयंत्र कहाँ पर स्थापित किया गया था? तो भारत का प्रथम परमाणु संयंत्र तारापुर महाराष्ट्र में स्थापित किया गया था। 2011 जनगणना के अनुसार किस राज्य में सर्वाधिक आदिवासी आवासीय निवास कर निवास करती है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश राज्य में सर्वाधिक आदिवासी आबादी निवास करती है। विश्व की सबसे ऊँची मूर्ति किस कौन सी है? तो विश्व की सबसे ऊँची मूर्ति स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है। आइए हम सत्रह फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट के सवाल देख लेते हैं। तो एफ क्यू डी एन का फुल फॉर्म क्या होता है? एफ क्यू डी एन का full form fully qualified domain name होता है।
जावा स्क्रिप्ट का ऑफिशियल नेम कौन सी क्या होता है? तो जावा स्क्रिप्ट का official name E C M A script होता है। बोरलॉग पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? तो बोरलॉग पुरस्कार कृषि एवं पर्यावरण के क्षेत्र में बेहतरीन कार्य के लिए दिया जाता है। अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने भारत छोड़ो प्रस्ताव कब पारित किया गया था? तो अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी ने भारत छोड़ो प्रस्ताव 8 अगस्त 1942 को पारित किया था। अर्जुन पेड़ की छाल का उपयोग किस रोग के उपचार के लिए किया जाता है? तो अर्जुन पेड़ की छाल का उपयोग हृदय रोग के उपचार के लिए किया जाता है। अनुच्छेद 243 किससे संबंधित है? अनुच्छेद 243 ग्राम पंचायत की संरचना से संबंधित है। कांग्रेस अधिवेशन में वंदे मातरम गाना गाने वाली पहली मुस्लिम महिला कौन थी? तो कांग्रेस अधिवेशन में वंदे मातरम गाने वाली पहली मुस्लिम महिला रेहाना तैयब जी थी। ओडिशा के लिंगराज मंदिर का निर्माण सोमवंशी राजा किसने करवाया था? तो ओडिशा के लिंगराज मंदिर का निर्माण सोमवंशी राजा ययाति केसरी ने करवाया था। 9 दिसंबर 1946 को आयोजित संविधान सभा की प्रथम बैठक के अध्यक्ष कौन थे? तो 9 दिसंबर 1946 को आयोजित संविधान सभा की प्रथम बैठक के अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। हिंदी को भारत की राजधानी राजभाषा घोषित कराने के प्रयास हेतु स्वतंत्रता सेनानी के तौर पर किसे याद किया जाता है? तो हिंदी को भारत की राजभाषा घोषित कराने के प्रयास हेतु स्वतंत्रता सेनानी पुरुषोत्तम दास टंडन को याद किया जाता है। परमाणु रिएक्टर में ईंधन के रूप में किसका इस्तेमाल किया जाता है? तो परमाणु रिएक्टर में ईंधन के रूप में यूरेनियम 235 का इस्तेमाल किया जाता है। आइए हम NTPC 17 फरवरी के सेकंड शिफ्ट के सवाल देखते हैं। तो अशोक किस वंश का शासक था? तो अशोक मौर्य वंश का शासक था। कंट्रोल प्लस ए शॉर्टकट की क्यों यूज़ करी जाती है? तो control plus A all selection के लिए यूज़ करी जाती है। सौ निबल कितने बिट के बराबर होता है? तो सौ निबल चार सौ बिट के बराबर होता है। बी आई ओ एस का फुल फॉर्म क्या होता है? तो बी आई ओ एस का full form basic input output system होता है। दो सौ रुपये के नोट के पीछे कौन सा चित्र होता है? तो दो सौ रुपये के नोट के पीछे सांची का स्तूप, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है, होता है। एन एच फोर्टी एट यानी नेशनल हाईवे अड़तालीस का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है? तो ने, नेशनल हाईवे अड़तालीस का विस्तार दिल्ली से चेन्नई तक है। संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? संतोष ट्रॉफी फुटबॉल खेल से संबंधित है। टेहरी बांध किस नदी पर बनाया गया है? तो टेहरी बांध भागीरथी नदी पर बनाया गया है। मलेरिया के संचारण संबंध संचरण संबंधी खोज के लिए किसे नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो मलेरिया के संचरण संबंधी खोज के लिए रोनाल्ड रॉस को नोबेल पुरस्कार दिया गया था।
नाभिकीय भौतिकी का जनक किसे माना जाता है? तो नाभिकीय भौतिकी का जनक अर्नेस्ट रदरफोर्ड को माना जाता है। अक्रिय गैस कौन सी है जो रेडियोधर्मी प्रकृति की है? तो अक्रिय गैस यानी इनर्ट गैस रेडॉन है जो कि रेडियोधर्मी यानी रेडियो एक्टिविटी प्रकृति की है। रेल कोच फैक्ट्री कपूरथला किस शहर में स्थित है? तो rail coach factory Kapurthala Punjab शहर में स्थित है। डक्कन ओडिसी किस तरह की ट्रेन है? डक्कन ओडिसी एक लग्जरी ट्रेन है। कल्पना वन किस से संबंधित उपग्रह है? तो कल्पना वन मौसम विज्ञान से संबंधित उपग्रह है। लाल पांडा का भोजन किस पेड़ की पत्तियाँ होती हैं? तो लाल पांडा का भोजन बांस पेड़ की पत्तियाँ होती हैं। तमस उपन्यास के लेखक कौन है? तो तमस उपन्यास के लेखक भीष्म साहनी है। द्रव नाइट्रोजन का क्वथनांक कितना डिग्री होता है? तो द्रव ना, द्रव नाइट्रोजन यानी लिक्विड नाइट्रोजन का क्वथनांक माइनस एक सौ उन्नीस डिग्री सेल्सियस होता है। कोमागाटा मारू स्थल एक जाप कोमागाटा मारू स्थल कहाँ पाया जाता है? तो कोमागाटा मारू एक जापानी जलयान था। नेहरू देशभक्ति है जबकि जिन्ना राजनीतिज्ञ है, यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? तो नेहरू देशभक्त है जबकि जिन्ना रा, राजनीतिज्ञ है, यह कथन मोहम्मद इकबाल द्वारा कहा गया था। तो मोनाजाइट किसका अयस्क है? तो मोनाजाइट थोरियम का अयस्क है। तो ये आज के हमारे NTPC के हमने सवाल कर लिए हैं। अब नेक्स्ट क्लास में हम इसके आगे से करेंगे। और जैसा कि आपने देखा होगा कि सारे सवाल जो हैं वो रिपीट होते हैं, बहुत सारे सवाल अलग-अलग शिफ्टों में रिपीट होते हैं, तो इसीलिए इन क्वेश्चंस को अच्छे से कर लें क्योंकि इस क्वेश्चन आगे भी रिपीट होंगे। तो बस, और जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे साथ ऐसी जी के जी एस की प्रैक्टिस करें। Thank you.